वेल्कम बैक तो माई यूटुब चैनल योने क्लासिज तो जैसे कि आप सभी को बहुत लंबे टाइम के बाद डीट रिप्लेस भी ने ये जो रिजल्ट है बड़े महनत के बाद कहें बहुत लंबे टाइम के बाद कहें तो ये रिजल्ट फाइनली आ गया है और आप सभी ये जो खबर है सुनकर बहुत जादा खुश होने वाले हैं तो आप सभी को कम से कम ये लग रहा था कि रिजल्ट कब आएगा कब आएगा और बहुत सारे मन में डाउट से और जैसे मैंने कहा था कि कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है जितना सोच रहे थे कि कभी ये हो गया और डीड रिप्लेस्वी में कभी ये हो गया तो ऐसा सब कुछ नहीं था तो जैसे मैंने कहा था रिजल्ट आएगा और जैसे मैंने कट ओफ, एक्सेप्टेड कट ओफ आप सभी को बताई थी उसी के आज़ पास आपकी जो कट ओफ है वो आई है तो आप अभी तक समझ गए होंगे कि हम TZT, SST, Social Science, Female की बात कर रहे है रिजल्ट की तो यहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में जो फिमेल्स है वो क्या करते हैं? अभी तक जो रिजल्ट है वो शो नहीं हो रहा है पर मेरी जिम्मेदारी यह थी कि जैसे मैं रिजल्ट की अपडेट देती थी वैसे ही मुझे सबसे पहले आपको क्या बतानी थी कि रिजल्ट आ चुका है बहुत सारों को पता चल गया होगा और बहुत सारों के अब यह हो गया होगी कट आ गई है पर हम अपना रिजल्ट कैसे देखें तो मैं आपको बता दू रिजल्ट का जो एक्टिवेट लिंक है अभी तक नहीं हुआ है अगर हो जाएगा तो लिंक जो आपको description box में दे दिया जाएगा आप जाकर रिजल्ट अपना देख सकते है थोड़ा वेट कीजे ऐसा हुआ है कि बहुत सारों सब्जेक्ट का जो रिजल्ट है वो पहले आ गया cut off बाद में शो हुई किसी का कुछ हो रहा था और यह जो है आज ही का आपका notification है देखिए latest है बिलकुल और आपकी जो cut off है अभी मैं show करने वाली हूँ और साथ ही साथ e-doiser कबसे आपकी जो e-doiser है यानि कि जो selected candidates होंगे shortlisted होंगे वो अपने documents verification के लिए upload करने के लिए जो link होगा वो भी DT Plus में ने बताया है कब से activate होगा और कब तक आप feel कर सकते हैं तो देरी किस बात की अफटा फट चलते हैं और अपना result जो है देखते हैं और हाँ आप सभी ने हमारे साथ मिलकर TZT Social Science Female की त्यारी करी है और जिसने नहीं की है तो आपको बता दिया चाए तो हमारे चैनल पर करवाई चाती है ठीक है जिसने की है उन सभी से मैं यहीं उमीद रखूंगी कि आप सभी जैसा भी result हो अपना मुझे जरूर बताएगा इसी वीडियो के comment box में ठीक है तो मैं आप सभी के जो शुब कामना है आप सभी को देना चाहती हूं कि आपका result जो है अच्छा रहे और आप सभी select हो जाएं तो यहां पर देखी जो EWS category है उसकी जो cutoffer 91.95 रही है UR candidates जो है यानि कि journal category के अंदर जो आते हैं उनकी जो एक मिंट उनका जो रहा है वो है उनका 115.21 तो देखी आसपास ही जैसे मैंने कहा था उसी के आसपास है exact आप देख सकते हैं और BC candidate जो है 106.27 पर उनकी cutoff लगी है SC candidate जो है उनकी यहां पर 102.03 पर लगी है ठीक है और ST candidates की cutoff 82.10 पर लगी है ठीक है और PWD की cutoff है वो आपकी लगी है 61.14 पर तो जादा नहीं गई है जैसे आप सब भी डर चुके थे क्योंकि ऐसी comments मुझे मिल रही थी मैं अपनी तरफ से बातें नहीं बना रही हूँ जैसे आप सब भी बहुत जादा डर चुके थे कि जो male है उनकी cutoff इतनी गई SSD की और से साथ साथ किसी का कोई message आ रहा था कि किसी कोई comment आ रही थी कि ये result आया है इसमें इतनी cutoff जा रही है हमारा क्या होगा female candidates इतने ज़्यादा apply करते हैं फिर भी तो ये आप देख सकते हैं तो finally result तो show हुआ कम से कम ठीक हैं total candidates जो हैं कितने रही हैं इतने total candidates रही थे female candidates जोनोंने TCT social science का online exam जो है वो दिया था तो आप सभी देख सकते हैं और इसमें से shortlisted जो हुए हैं वो यहाँ पर अभी नहीं बताया गया कि कितने shortlisted जस्ट एसकेंड यहाँ पर total जो candidates हैं यहाँ पर यह बताया गया है ठीक है तो यह आप पूरा read कर सकते हैं मैं इसका जो description या फिर telegram group जो है हमारा उसमें मैं इसको डाल दूँगी वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं ठीक है उसे join भी कर लेशे आगे जो भी updates होंगी वो आप सभी को मिलती रहेंगी अब हम अपना जो normally हाँ पर तो ऐसे बताया रहता है कि और हाँ ये बात ध्यान रखनी है चाहे आपके जो marks है वो इतने ही आ जाए उसके बाद भी आप तब तक select नहीं होंगे जब तक आप जो है इनका ये जो eligibility criteria इन्होंने रखा हुए अपना और selection के लिए exam का जो criteria है इन्होंने कहा है कि you are candidates जो है paper 1 में 40 marks लेकर आने हैं उन्हीं compulsory और paper 2 में भी 40 marks लाने compulsory है नहीं आए तो आप select नहीं है ये धियान रखने आपको और आपके result जो होगा उसमें दोनों marks show किये जाएंगे paper 1 और paper 2 दोनों के ठीक है तो यहाँ पर यह हो गया आपका तो यही बात नीचे बताए गई है और उसी के according आप obviously S.E.S.T. और P.H.O.E.W.S. वाले देख लीचेएगा ठीक है अब देखे यहाँ पर e-doiser का जो link है इन्होंने कहा है कि e-doiser का जो link है वो क्या होगा एक्टिवेट हो जाएगा कब एक्टिवेट होगा 23 February 2022 23 February को आपका e-doiser का link क्या है एक्टिवेट हो जाएगा और कब तर रहेगा 9 March 2022 तक एक्टिवेट रहेगा तो यह धियान रखने आपको ठीक है और इसके साथ साथ इन्होंने यहाँ पर कहा है कि जो भी candidate shortlisted होंगे उनके पास क्या है SMS और जो email है उनके पास send किया जाएगा ठीक है आपो ध्यान रखना है तो यह आप देख सकते है पूरा का पूरा यह है और यहाँ पर आप पुरुफ के तोर पर यह signature देख सकते है तो अब जो है कम से कम यह संतुष्टी हुई है कि हम आगे त्यारी करें या फिर हमारा selection हो गया है यह आपको पता चल जाएगा बहुत बहुत doubt रहा था कि आपका exam का result कब आएगा October में हुआ था आपका exam October में एक से लेकर नो दस तारिक तक रहा था तो आप देख सकते हैं आप थोड़ी ही देर में आपका जो result है वो show हो जाएगा और आप जो है अभी यह मसोचिए का result शो नहीं हो रहा है तो क्या करीम देखिए activate होने में जो result का जो link activate होने में जिस भी student ने मेरे पास त्यारे की है वो किरप्या करके मुझे जो भी result रहे चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो चाहे जैसा भी हो आप सभी मुझे पूरी इमानदारी से comment box में क्या है मुझे अपना result बताएंगे ठीक है Thank you for watching this video और all the best guys